हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आई होप आप सभी मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। तो लेसन स्टार्ट करने से पहले आज मैं आपको कुछ दिखाने वाली हूँ। ये देखिए, ये क्या है? ये है एक प्यारी सी नन्ही सी चिड़िया, बर्ड। और ये क्या कर रही है? ये कर रही है फ्लाई। ये उड़ रही है। आपने देखा होगा चिड़िया आसमान में दूर दूर तक उड़ती है और वो उड़कर क्या लाती है? दाना लाती है, तिनके लाती है, उससे अपना घर बनाती है। यहाँ देखिए, यहाँ क्या कर रही है चिड़िया? अपनी चोंच से तिनकों से अपना घर बना रही है, घोंसला बना रही है। चिड़िया के घर को हम क्या बोलते हैं? घोंसला बोलते हैं और इंग्लिश में इसे नेस्ट बोलते हैं। तो आपने अपना घर बनाया है क्या? नहीं, आपके मम्मा पापा ने बनाया है और उसमें आप आराम से रहते हो। बट चिड़िया को कितनी मेहनत करनी पड़ती है, वो अपना घर खुद से बनाती है, तिनकों से बनाती है। और अपना घर कहाँ बनाती है? वो पेड़ों पर बनाती है, पेड़ के ब्रांच पर बनाती है और छज्जों पर बनाती है और उसी में रहती है। इसमें देखिए चिड़िया क्या कर रही है। चिड़िया फल फल खाती है, कीड़े मकोड़े खाती है। तो इसमें चिड़िया अपने चोंच में कीड़े पकड़ कर लाई है और उस उसे अपने बच्चों को खिलाई है उनके मुंह में। और देखिए चिड़िया के बच्चे क्या कर रहे हैं, अपने माउथ को ओपन करके बोल रहे हैं मुझे पहले दो, मुझे पहले दो, है ना। और यहाँ पे दो चिड़िया आपस में बातें कर रही हैं, मस्ती कर रही हैं और पेड़ की डाली पर झूला झूल रही हैं। तो मैं आपको आज चिड़िया के बारे में इतनी बातें क्यों बता रही हूँ, बताइए मुझे? क्योंकि आज जो हम पढ़ने वाले हैं, आज जो हम कविता पढ़ने वाले हैं, पोएम पढ़ने वाले हैं, वो है चिड़िया के बारे में, बर्ड के बारे में। तो क्या आप सभी रेडी हो पढ़ने के लिए? तो अपने बुक को ओपन कीजिए और मेरे साथ स्टार्ट कीजिए पढ़ना। तो आज के कविता का नाम है, पोएम का नाम है चिड़िया का गीत, मीन्स चिड़िया का गाना, सॉन्ग। तो आइए हम पढ़ते हैं। सूरज के उगते ही चिड़िया मीठा गीत सुनाती है। तो जब सुबह होती है, अर्ली मॉर्निंग होती है, तो आपको चिड़ियों की आवाज़ सुनाई देती है। आप ध्यान देना, वो ची ची कर कर सबको उठाती हैं, सबको जगाती हैं। तो जैसे ही सन आता है वैसे ही चिड़िया उठ जाती है, जग जाती है और वो सबको जगाती है। चू चू ची ची बोल बोल कर सबको खुश कर जाती है। तो चिड़िया की आवाज़ अच्छी लगती है ना, प्यारी सी मीठी सी लगती है और चू चू करके वो सबको खुश कर देती है, हैप्पी कर देती है। दूर दूर तक पर फैलाकर दाना चुगने जाती है। तो वो दूर दूर तक अपने पर को, पर मीन्स पंख को फैलाकर, विंग को फैलाकर दूर दूर उड़ती है और कहाँ जाती है? दाना लाने, अपना खाना लाने जाती है। तिनका तिनका चुनकर कैसे अपना नीर बनाती है। तो वो अपने चोंच में, उसका चोंच इतना छोटा सा होता है, चोंच मीन्स बिग, उससे वो तिनके चुनकर लाती है और उससे अपना नीर, नीर मीन्स अपना हाउस, अपना घर बनाती है, अपना घोंसला बनाती है।
सर्दी गर्मी वर्षा को भी, तो सर्दी हो या गर्मी हो या बारिश का टाइम हो, वो सब में काम करती है, सब टाइम। तो सर्दी, सर्दी मीन्स विंटर, गर्मी मीन्स समर और वर्षा मीन्स रेनी। तो वो किसी भी सीजन में घबराती नहीं है, वो डरती नहीं है, वो सारे टाइम को, सारे सिचुएशन को हंसकर बर्दाश्त करती है। सहना मीन्स बर्दाश्त करना, टॉलरेट करती है और खुश रहती है। आप खुशी से जीती है और खुशियाँ ही फैलाती है। तो वो खुद भी हैप्पी रहती है और दूसरे को भी खुश करती है, हैप्पी करती है। जब चिड़िया उड़ती है तो उसे देखकर अच्छा लगता है ना, जब वो बोलती है तो उसकी आवाज़ सुनकर हमें अच्छा लगता है। तो हमें भी इस कविता से क्या सीख मिलती है, हमें भी चिड़िया के जैसे मेहनती होना चाहिए, हमें घबराना नहीं चाहिए किसी भी सिचुएशन में। और चिड़िया इतनी छोटी होकर भी इतना मेहनत करती है, तो हमें भी हमेशा मेहनत करना चाहिए। तो ये था पोयम, आई होप आपको अच्छा लगा होगा। तो आइए अब हम नेक्स्ट पेज पे आते हैं। ये क्या है, शब्द अर्थ मीन्स डिफिकल्ट वर्ड्स। उगते मीन्स निकलते, सूरज उगता है ना सुबह में, अब शाम में डूबता है। गीत मीन्स गाना, सॉन्ग। नीर मीन्स घोंसला, वर्षा मीन्स बारिश। और यहाँ पे श्रुतलेख डिक्टेशन, तो यहाँ पे दूर दूर, और यहाँ पे दिया हुआ है ब्लैक, ब्लैंक दिया हुआ है, यहाँ पे आपको फील करना है। तो आपने पोयम में पढ़ा है ना, आपको वही लिखना है यहाँ पे। तो आप क्या लिखोगे, दूर दूर तक पर फैलाकर दाना चुगने जाती है, तिनका तिनका चुनकर कैसे अपना नीर बनाती है। तो फिल इन द ब्लैंक्स को आपको कंप्लीट करना है। नेक्स्ट है प्रश्नों के उत्तर दो, मीन्स क्वेश्चन आंसर है ये, ये ओरल क्वेश्चन है। तो सुबह के समय चिड़िया क्या क्या करती है, तो बताइए मुझे क्या क्या करती है चिड़िया। चिड़िया सुबह सुबह अपनी मीठी आवाज से सबको जगाती है और दूर दूर तक अपने पर फैलाकर जाती है और दाना और तिनके चुनकर लाती है। चिड़िया अपने घोंसले कहाँ कहाँ बनाती है, तो चिड़िया अपने घोंसले पेड़ की डाली पर बनाती है, छज्जों पर बनाती है। तो ये हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट है कविता गुनगुनाओ। गुनगुनाओ मीन्स आपको ये कविता, ये पोएम प्रैक्टिस करनी है और अपने फ्रेंड्स को अपने क्लास में सुनाना है। आई होप आपको ये लेसन समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट है तो मेरे से पूछिए कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चन आंसर के साथ। Bye bye.